तो हे गाइस वल्कम बैक टो अनदर वीडियो दोस्तो जैसे कि आपने थम्मिल को देखा ही होगा आज मैं आपको सौरोजोशी के बारे में पाच अमेजिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ जिसे देख कर शायद आपका भी रेक्शन कुछ ऐसा ही होगा तो जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के एंड तक तो चलिए शुरू करते हैं वैसे दोस्तो अगर आप सौरोजोशी के फैन होगे तो आपको पता ही होगा कि उन्होंने अपनी पहचान आर्ट्स से बनाई थी हाँ दोस्तो वो बहुत अच्छे अच्छी ड्राइंग्स बनाते हैं और हाँ दोस्तो अगर आपको पता होगा कि सौरोजोशी पहले अपने चैनल पर बस ड्राइंग की वीडियो डाला करते थे और दोस्तो दिरे दिरे उन्होंने अपने चैनल पर व्लोगिंग की वीडियो डालना शुरू कर दिये दोस्तो सौरवजोशी का जन्म 8 सप्टेंबर 1919 में देरुदन में उत्राखंड में हुआ था दोस्तो सौरवजोशी के ममी और पापा का नाम हरिंदर जोशी और हीमा जोशी है दोस्तो अगर आपको पता होगा तो सौरवजोशी का नेचर बच्पन से ही बहुत शाय रहा है दोस्तो सौरोजोशी पहले इतने बात नहीं करते थे लेकिन जब से उन्होंने व्लॉगिंग शाट किये तब इसे वो सबसे खुल कर बात करते हैं और दोस्तो एक व्लॉब में सौरोजोशी के मंजी ने भी कहा है कि वो बच्पन से बहुत शाय थे और शर्माते थे दोस्तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि सौरव जोशी का पहले आर्ट्स का चैनल था फिर उन्होंने धिरे धिरे प्रोग्रेस करते करते 19 February 2019 में अपना व्लोगिंग का चैनल खोला दोस्तो आपको यह जान कर बड़े हिरानी होगी कि सौरव जोशी के दो चैनल से फिर्स्ट सौरव जोशी व्लोग और सेकेंड सौरव जोशी आर्ट्स दोस्तो सौरव जोशी के आर्ट्स के चैनल पर 4.58 मिलियन सब्सक्राइबर्स है जबकि इनके व्लोग्स के चैनल पर 24.8 मिलियन सब्सक्राइबर्स है तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो